श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 11 अक्टूबर दिन है शुक्रवार का और तिथि है navratra asthami की। इसके साथ ही दोपहर के बाद नवमी की तिथि भी शुरू हो जाएगी और माँ maha gauri और माँ siddhi daatri का दिन है। durga puja, asthami puja, संध्या पूजा, kumari puja इस दिन की जाती है। पर इस वीडियो में हम आपको गुरुजी पंडित pradeepmishra जी के बताए वे उपाय जो कि इस navratra की विशेष तिथि में आप सुबह, दोपहर, शाम अलग-अलग तिथियों के अलग-अलग उपाय हैं। कुछ उपाय आप सुबह कर सकते हैं, कुछ दोपहर में कर सकते हैं, कुछ रात तक भी कर सकते हैं, उनकी जानकारी देने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको navratra का manokamna purti upay, vyapaar vraddhi upay, karj mukti upay, dhan prapti upay की जानकारी तो देंगे ही। इसके साथ ही गृह क्लेश दूर करने का, पति को सतमार्ग में लाने का और बच्चों को सही करने वाला एक सरल और आसान उपाय भी बताएंगे जो कि गुरुजी पंडित pradeepmishra जी का बताया है। आप चाहो तो कोई एक उपाय कर सकते हैं या फिर अपनी आवश्यकता के अनुसार एक से अधिक उपाय करके इस navratra के अंतिम दिन का अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ते हैं पहले विशेष उपाय की ओर। गुरुजी ने जीवन की परेशानियों को दूर करने के लिए एक सरल और आसान उपाय बताया है। गुरुजी ने कहा, जीवन की परेशानियों को दूर करने के लिए आपको माता जगदम्बा भवानी और भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करनी आवश्यकता है और इसके लिए आप 11 अक्टूबर को एक सरल और आसान उपाय कर सकते हैं। नवरात्रि का दिन है, आपको एक कलश में जल भर लेना है और जल से भरे हुए कलश में आपको थोड़ा सा लाल चंदन मिला लेना है। जल से भरे हुए कलश में आपको लाल चंदन मिला रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपको तांबे के कलश का उपयोग नहीं करना है, आपको स्टील के कलश का उपयोग करना है। इसके बाद आप इस जल को सबसे पहले बेलपत्र के पेड़ के नीचे अर्पित करें। थोड़ा सा ही जल बेलपत्र के पेड़ के नीचे अर्पित करेंगे तो चलेगा। इसके बाद कलश का पूरा जल आपको शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग में अर्पित कर देना है। ऐसा गुरुजी ने अपनी पिछली कथाओं में बताया है। यह शिव शक्ति वाला विशेष उपाय है जिसे आपको navratra, अष्टमी और नवमी की विशेष तिथि में करना है। शिव शक्ति वाला यह उपाय करने से भोलेनाथ के साथ साथ माता जगदम्बा भवानी की भी आपको कृपा प्राप्त होती है और जीवन में जितने भी दुख तकलीफ कष्ट हैं वह दूर तो होते ही हैं और आपकी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। तो यह उपाय आप सुबह कर सकते हैं, दोपहर कर सकते हैं, शाम को नहीं कर सकते हैं, इसलिए आप यह उपाय 11 अक्टूबर को सुबह या दोपहर अवश्य कर लीजिएगा। बढ़ते हैं दूसरे विशेष उपाय की ओर। पिछले वर्षों की कथा में गुरुजी ने पति पत्नी का क्लेश दूर करने का काफ़ी अच्छा और सरल उपाय बताया था। अगर पति पत्नी में झगड़े होते हैं, पति पत्नी के आपस में जरा जरा सी बात में क्लेश हो जाता है, पति किसी अन्य स्त्री में रुचि दिखा रहा है और बात तलाक तक पहुंच रही है, तो आपको माता जगदम्बा भवानी के मंदिर में जाकर ध्वजा लगाना है। ध्वजा मतलब झंडा लगवाना है। आप मंदिर में जाकर पंडित जी को बोल सकते हैं, ध्वजा दे सकते हैं, वे लगवा देंगे। अब आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि इस ध्वजा में, इस झंडे में आपको मक्खन लगाकर ही उन्हें देना है और मक्खन लगा हुआ झंडा ही आपको माता जगदम्बा भवानी के मंदिर में अर्पित करना है और लगवाना है।
इसके साथ ही अगर आपसे बन सके तो आपको माता जगदम्बा भवानी के मंदिर में अपने सामर्थ्य के अनुसार थोड़ा सा मक्खन भी अवश्य प्रसाद रूप में चढ़वाना है। बस इतना कर देने से पति पत्नी का क्लेश दूर हो जाता है, संबंधों में मधुरता देखने को मिलती है। यह उपाय आप इस navratra के अंतिम दिन में अवश्य कीजिएगा। बढ़ते हैं तीसरे विशेष उपाय की ओर। अगर आपको लगता है कि आपके घर में जो बच्चे हैं वह बिगड़ रहे हैं, अपशब्द बोल रहे हैं, बात बात में उल्टे जवाब दे रहे हैं, मुंह चला रहे हैं, आपकी बात नहीं सुनते हैं, गलत मार्ग में जा रहे हैं, पढ़ाई में ध्यान नहीं देते हैं, आपका आदर सम्मान नहीं करते हैं, तो आपको इस navratra के अंतिम दिन में एक काफ़ी सरल और आसान उपाय करना है, जो कि गुरुजी पंडित pradeepmishra जी का बताया एक विशेष उपाय है। आपको माता दुर्गा के मंदिर में जाकर लाल पुष्प, लाल चूड़ी और लाल चंदन माता को समर्पित करना है, अर्पित करना है। तीन चीज़ें आप अर्पित करना है, इस बात का ध्यान रखें। लाल पुष्प, लाल चूड़ी और लाल चंदन। अगर आप इस प्रकार से तीन अलग-अलग चीज़ें अर्पित नहीं कर सकते तो आप माता का श्रृंगार ले सकते हैं और उसके साथ आप लाल पुष्प रख के वह माता को अर्पित कर सकते हैं। इस प्रकार से भी आप यह उपाय कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपको माता से हाथ जोड़कर निवेदन करना है कि आपका बेटा है, आपकी बेटी है, आपको सतमार्ग दिखाना है, आप कृपा करें इन पर। इस प्रकार से निवेदन करके आपको घर आ जाना है। यह उपाय आपको इस navratra के अंतिम दिन में करना है। आप स्वयं देखेंगे बच्चों के व्यवहार में आपको अंतर देखने को मिलेगा, वह आपसे जी और आप करके ही बात करेंगे। बढ़ते हैं चौथे विशेष उपाय की ओर। गुरुजी का बताया एक ऐसा उपाय जहाँ शिवलिंग से संबंधित है, जिसमें अगर आप शिवलिंग के एक विशेष स्थान पर स्पर्श मात्र कर देते हैं तो आपकी जो भी मनोकामना है वह भोलेनाथ तीन माह के अंदर पूरी कर देते हैं। navratra का अंतिम दिन है और गुरुजी ने शिवलिंग पर एक विशेष स्थान बताया था, जो कि माता अशोक सुंदरी से शिवलिंग के बीच का खाली स्थान होता है। गुरुजी ने बताया यह स्थान महादेव ने चौंसठ योगिनियाँ, अष्ट सिद्धियाँ, नवनिधियों को प्रदान किया है। और अगर आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए उस स्थान पर अपनी हथेली का स्पर्श करते हैं और स्पर्श करने के बाद अपनी जो भी मनोकामना है वह मनोकामना बोल देते हैं, वह मनोकामना भोलेनाथ तीन माह के अंदर पूरी कर देते हैं। यह एक विशेष स्थान है जो कि चौंसठ योगिनियाँ, अष्ट सिद्धियाँ, नवनिधियों को भोलेनाथ ने प्रदान किया है। आप वीडियो में देखकर समझ सकते हैं कि कहाँ पर आपको स्पर्श करते हुए अपनी मनोकामना बोलना है। मनोकामना बोलने के बाद आपको एक बार और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। यह काफ़ी विशेष उपाय है जिसे आप कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं, पर navratra के अंतिम दिन करके माता की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, भोलेनाथ की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ते हैं इस वीडियो के पांचवें और अंतिम विशेष उपाय की ओर। आपको पता है नौ लाल पुष्प और पांच सफ़ेद पुष्प का उपाय करने के लिए आपको पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना पड़ता है या फिर आपको गोल आकृति बनाना पड़ता है मिट्टी की, उसके बाद ही आप वह उपाय कर सकते हैं। पर गुरुजी ने यह भी कहा था आप चाहो तो यह उपाय मंदिर में भी कर सकते हैं या फिर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके भी कर सकते हैं। तो हम आपको दोनों तरीके बताने वाले हैं। अगर आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण नहीं करना चाहते हैं तो कैसे करना है, और अगर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना चाहते हैं या गोल आकृति बनाना चाहते हैं मिट्टी की तो कैसे करना है। तो सबसे पहले तो वह तरीका देख लीजिए, दो पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना है। दोनों पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करने के बाद आपको एक दीपक प्रज्वलित करना है। दीपक आप लंबी बाती का भी प्रज्वलित कर सकते हैं, गोल बाती का भी प्रज्वलित कर सकते हैं। इसके बाद आपको दो पार्थिव शिवलिंग में से एक पार्थिव शिवलिंग में आपको नौ लाल पुष्प अर्पित करना है, दूसरे में पांच सफ़ेद पुष्प अर्पित करना है। इसके बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अपनी कामना करना है। कामना करने के बाद सभी सामग्री का आप विसर्जन कर सकते हैं। यह तरीका काफ़ी कठिन पड़ जाता है क्योंकि पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर पाना दोनों का काफ़ी कठिन माना जाता है। काफ़ी नियम रहते हैं पार्थिव शिवलिंग के निर्माण के। तो आप गोल आकृति भी बना सकते हैं, जो कि आप अपने घर के गमले में ही बना सकते हैं। गोल गोल आकृति दो बना लें, उसके ऊपर भी आप एक आकृति को माता पार्वती के निमित्त और एक को भोलेनाथ के निमित्त बनाते हुए यह उपाय कर सकते हैं। उन गोल दो आकृति के ऊपर भी आप नौ लाल पुष्प और पांच सफ़ेद पुष्प अर्पित कर सकते हैं। पर अगर आप यह उपाय बगैर पार्थिव शिवलिंग का निर्माण किए करना चाहते हैं और अपनी मनोकामना भोलेनाथ से करना चाहते हैं तो navratra के अंतिम दिन आप यह विशेष उपाय कर सकते हैं। आपको भोलेनाथ के मंदिर में जाना है, नौ लाल पुष्प लेके, पांच सफ़ेद पुष्प लेके और एक दीपक लेके। दीपक लंबी बाती का भी हो जाएगा चलेगा, गोल बाती का भी होगा तो भी चलेगा। दीपक में आपको घी का उपयोग करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। भोलेनाथ के मंदिर में जाएं, सबसे पहले दीपक प्रज्वलित करें। इसके बाद आपको नौ लाल पुष्प भोलेनाथ के मंदिर में जो माता दुर्गा की, माता पार्वती की जो प्रतिमा होती है, उसमें आपको नौ लाल पुष्प अर्पित कर देना है। माता की जो प्रतिमा है उनके आप चरणों में भी अर्पित कर सकते हैं और माता के सर पर भी अर्पित कर सकते हैं। नौ लाल पुष्प आपको माता पार्वती की प्रतिमा में अर्पित करना है। वो ही दुर्गा का स्वरूप है, वही माता पार्वती हैं, तो आप नौ लाल पुष्प उस पर अर्पित करें। इसके बाद पांच सफ़ेद पुष्प आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। इस प्रकार से भी आप यह उपाय कर सकते हैं। इसके बाद आप हाथ जोड़कर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अपनी मनोकामना भोलेनाथ से बोल सकते हैं। वह मनोकामना भोलेनाथ अगली navratra आने से पहले पूर्ण कर देते हैं। अब navratra की यह मनोकामना कोई सी भी हो सकती है, धन प्राप्ति, कर्ज मुक्ति, लक्ष्मी प्राप्ति, vyapaar vraddhi, जो मनोकामना आप चाहते हैं वह बोल सकते हैं। वीडियो उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य टाइप कीजिएगा। और हमने आपके लिए दूसरा चैनल बनाया है जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ उपायों की जानकारी देते हैं। चैनल का नाम dharm ki baate upay है, तो उसकी लिंक भी मैंने कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दी है। नए चैनल में भी आप अपना सपोर्ट दीजिएगा, वहाँ पर हम आपको कथा सार नहीं बताएंगे, सिर्फ और सिर्फ उपाय करके दिखाएंगे। आशा करता हूँ वह चैनल भी आपको अच्छा लगेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।